नमस्कार दोस्तों मेरे चानल में आपका फिरिस एक बार स्वागत है और दोस्तों जैसे कि आप सभी को पते होगे कि Redmi Note 6 Pro डिवास के लिए पर देसात है Xiaomi की तरफ से MIUI 11.0.3.0 का लेटेस उटी अपडेट Xiaomi की तरफ से रोलिंग आउट करना स्टार्ट किया है और जो अपडेटे कुछ दिन पहले से आपर रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो गया था लेकिन कुछ डिवास के आपर टेस्टी की रूप में रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो गया था तो दोस्तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लासक जरूर दिखते रहे ताकि आपके समझे में कि इस अब्डेट के स्टेल करने बाद Redmi Note 6 Pro डिवस के अंदर कोई कोई से चेंज लोग फीचर देखने को मुल जाता है तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तो अगर आपके पास Redmi Note 6 Pro का डिवस है तो दोस्तो फाइनल यापर देख सकते हैं सभी डिवसे को मतलब कि सभी इसर्स को पब्रिकली 11.0.3.0 का अबिट रोलिंग आट होना स्टार्ट हो चुका है और दोस्तो इस अब्रिक के बाद काफी सर्फ चेंजल फीचर भी देखने को मिल जाते हैं आलमोच्ट यापर देख सकते हैं सभी कि सभी बग्स, प्रॉब्लेंस, इस्यूस यापर फिक्स हो चुके हैं व्यस्तो आप मोझे कमेंट करके जरूब बता है कि आपके फोंस के अंडर कौन से बिक्स देखने को मिल चुक है मतलब कि इस अब्रिक को इंस्टाल करने बाद कौन सा बंसे बक्स यापर मीसिंग है तो दोस्वे आपर देशाता है सबसे पहले अब्लेट को इस्टाल करने बाद अबाट फोन सेक्षिये में जाकर चेक करके देखेंगे यह आपर देशाता है M.I.U.A का वर्जन है 11.0.3.0 के जोके यार अंडूर पाइबेस वर्जन है साथी में दोस्वे नीची के तरफ से देशाता Android security patch level जो के आपको February महिने का मतलब की 5 February का latest आपको Android security patch level देखने को मुल जाता है साथी में वार्जनी उपर चेकर करके देखेंगे मतलब की वार्जनी चेंज़ लोग में देशाता है आपको Android security patch level आपको चेंज़ लोग देखने को मल जाता है और दोस्वे बहुत सारी लोगों की questions थे कि यार इस subject को install करने बाद Wi-Fi calling के जो feature से Redmi Note 6 Pro device में इनेबल हो चुका है कि नहीं हो चुका है तो दोस्व connection शेरिंग में देशात आपको me share and printing मतलब भी wireless printing and wireless me share के जो support है Redmi Note 6 Pro device का अंदर इनेबल हो चुका है और जो features almost सभी devices के आपर इनेबल हो चुका है बस यहापर Redmi Note 6 Pro, Redmi Note 5 Pro जैसे devices बाकि है तो दोस्वाइबर देशात Redmi Note 6 Pro device के लिए connection sharing में में मी share and printing के जो feature से आपर इनेबल हो चुका है इसके बात करेंगे next features के बारे में जुकर काफी important features है जो कि home screen में जाने के बार देशात आपको finally official app drawer का जो feature से आपर इनेबल हो चुका है अभी भी काफी से लोग मुझे comments करके पूछ रहे हैं कि home screen के अंदर app drawer के जो feature से इनेबल नहीं हो चुका है तो दोस्वाइब को बताना चाहता है कि system apps अपडेटर में जाने कबाद आपको MIU का launcher है इस MIU के launcher को एक बार ज़रूर से अपडेट करकर रख लेजे launcher को एक बार अपडेट करने के बाद आपके home screen के अंदर app drawer के जो official features हो या पर इनेबल हो जाएगा तो दोस्वाइब ड्रूर के feature से official features से किसी भी अप्रकार के बीट है या फिर alpha feature नहीं है काफी stable feature है जो कि Xiaomi की तरफ से सभी devices को Redmi Note 6 Pro device हो या फिर Xiaomi का कौन सभी devices हो सभी के लिए पर rolling out होना start किया है तो दोस्वाइब ड्रूर का जो इनेबल करने के बाद app drawer का option देखने को मल जागा तो app drawer के option में जाने कबाद सरे के background change कर सकते है उसके जो customization app drawer के customization के setting भी कर सकते है साथे हैं दोस्वाइब इसके अलवा home screen में और एक option अड़ होई चुका है जिसका नाम है icon size तो दोस्वाइब अगर आपके application के जो size है मतलब कि application के जो icon के size है आप अपने हिसाब से उसको यह पर customize कर सकते है यह अपर देशाब एक्सट्रा लार्ज है उसके बाद एक्सट्र से mediums, large, extra large जैसा को यह पर size चाहिए अपने हिसाब से अपर icon की size यह पर set कर सकते हैं तो दोस्वाइब आपके जो आपको वाइल पेपर करसोल मतलब की जो आपको जो भी category के वाइल पेपर चाहिए with information तो अपने हिसाब से अपर अपने जो इंट्रेस्ट यह पर select कर सकते हैं मतलब की entertainment हो यह फिर health के regarding हो यह फिर यह फिर sports के regarding जो भी आपके पर follow करना है यह फिर अपर follow कर सकते हैं मतलब की set कर सकते हैं यह फिर अगर आपके जो gallery के local photos है तो local photos यह फिर set कर सकते हैं इसके बादस तो काफी सरी लोग है कि मुझे comments मतलब की questions आते क्या अल्ट्रा पावर सभी मोड का feature है रैड्मी नोट 6 प्रो में यह फिर इनेबल हुआ कि नहीं हुआ है तो दोस्ते बात करेंगा नेक्स्ट चेंज लोग फीचर के बार में जूग है डिजिटल वेलिविंग अप्लिकेशन के अंदर दोस्ते डिजिटल वेलिविंग अप्लिकेशन में जाने बाद आपको फोकस मोड को फीचर से आपको यह पर इनेबल हो चुका है इसके पहले दोस्ता काफी सारी लोगों ने आपको बीटा यह फर आलफा टेस्टिंग में इस फीचर को एकस्स किया चैटिंग अप्लिकेशन हो या फिर मेसेंजर हो एक बार आप यह उसको यह पर चेक आउट कर सकते हैं तो दोस्तों क्विक रिपले का जो फीचर से आपकी फोंस के अंदर मतलब कि रेडिमी नोट 6 पो डिवस के अंदर प्रॉपरली वरक होता है कि नहीं होता है वो भी मु यूए के बारे में तो यूए मतलब की यूजर इंटरफेस थोड़ से अपर हलका सा चेंज हो चुका ज्यादा कुछ मेजर चेंजिस तो नहीं है लेकिन कुछ फीचर मतलब की कुछ पॉइंट से अपर एड़ किया गए है जैसे कि दोस्ता आप सभी को पता होगा कि MIUI को इ इस्टॉल करें बाद MI security मतलब जो अप्लिकेशन है उज़ अप्लिकेशन डार्क थी मतलब की डार्क मोड की यह पर सपोर्ट कर देता है साथिन डार्क मोड को सपोर्ट करने के साथ सथ अगर आप पर चेक आउट कर सकते हैं सिस्टेम में Game Turbo का UI मतलब की Game Speech Booster में चेक आपको अगर आप अप्डेट कर देते तो दो दो सब्सक्राइब कर देते हैं मतलब की सेटिंग्स का अगर आपके पास MP4 वीडियो फाइल से एंड उस Mp4 वीडियो फाइल से अगर आप यह पर MP3 यह फिर ओडियो सुनना चाहते हैं तो without any conversion मतलब कि किसी भी प्रकार का यापर audio convert करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपर देसात है meme music का अंदर आपके आपके आपर देसात है display MP4 files का feature add हो चुका है जिसके ज़र अपने phones का अंदर जितने सारे MP4 video के जो folders से उसे आपर folders को select करकर रखना है और जितने सारे folders को select करें बात सारे सारे videos जो कि MP3 files रहते हैं मतलब भी audio रहते हैं उस video के अपर add हो जाता है तो दोस्तों ये भी काफी interesting features add हो चुका है जिसके ज़र आपको किसी भी प्रकार का video का या पर audio connect करने के जोरूरत नहीं है मतलब कि ये अपर video to MP3 convert करने की जुरत नहीं आप आसने से अपर MP4 files ये फिर video files के जो audio रहते हैं मतलब MP3 files रहते हैं आप आसने से पर सुन सकते हैं इसके बतर साब बात करेंगा और भी कुछ आपने चेंजिलों के बारे में मतलब के वीडियो टूल बॉक्स जो कि अभी फिलार के लिए देश सकते हैं अलफा टेस्टी में है तो अगर आपके phones के अंदर लगे Redmi Note 6 Pro के अंदर अगर आपको यापर वीडियो टूल बॉक्स को एनेवल करना था मैंने कहा था कि क्विक शॉटकर्ट मेकर को कि ज़रब आसने से वीडियो टूल बॉक्स को जो अंदर की सेटिंग्स रहते हैं उसको एनेवल कर सकते हैं यूटुब होगा याफर किसी भीले रहोगे की किसी बहुति ऑफ्ल iteration 2020 वीडियो टूल बॉक्स को शॉइब को स्रीकृट सेखने इसके बाद कुछ हमा घुषल करे्स बात करेंगा और च्छींटे मोटे चग्रीशक पीचिर्व ने जो हमिड़िए puntos की लिए पर को देखने को मिल जाता है थो दौस तो जो वी इस दो जाथ को से आपको एक ही साथ 2 आप्शन मिल जाता है तो दोसे जो फीचे से करने कई टैम से ट्राइब ट्राइब के और किसी प्रकार के फीचर से बाद की अबी तक एड नहीं हुच करिंग और फीचर के बार में कुछ घ्यारे हैं वो भी अपर चेंजेस देखने को नहीं मिला है, साथ हैं दोस्तो ट्रेश बीन मतलब कि रिसेकल बीन, वो भी अभी तक Redmi Note 6 Pro डियोस के अंदर भी तक देखने को नहीं मिला है, बसे अपर देशते एक गैलेरी के अंदर जो मीशेर का अप्लिकेशन रहता है, मीशेर अप्लिके जो कॉलिटी है, थोड़ी बहुत यह पर इंप्रोमाइस की गई है, जो कैमरा लेगिंग की इश्यो था, यह पर टोटली फिक्स किया गा है, बात करेंगे दोसा कैमरा सेटिंग्स, मतलब एक कैमरा का जो फोटो मोर्स है, साथ हैं दोसा वीडियो मोर्स है, उसके अंदर कु पर छोटे मोटे चेंज लाग आपको देखने को मल जाते है, रेटमी नोट 6 पो डिवास का अंदर हो सकता है, और भी कुछ आपको फीचर भी देखने को मल जाएंगे, जो कि आपको रेटमी नोट 6 पो में, नेक्स टब्लिट के बाद मतलब की 11.054.0 या फिर 11.055 बडिट सबी डिवासस में, हाला कि दोस इसका जो टेस्टिंग चल रहा है, वैसे आप मुझे कमेंट करके ज़रूब बात है कि जो नया चार्जिंग एनिमेशन आपको कैसा लगा, तो दोस्तो आज के इस विड़े में मैं आपको बस इसी रेटमी नोट 6 पो डिवास के अंदर, 11.05 तो दोस्तो आज के इस विड़े में बस इतना है, इस विड़े को लाइक कीज़े, शेर कीज़े अपने दोस्तों के साथ, और फिर मिलेंगे कुछ ऐसा ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्यों, बाबाई, टेक केर.